गुद्ध मॉर्निंग फ्रेंज मैं हूँ अभी से एक प्रमिसे कॉम्पेटिशन कोचिंग यूटूब चैनल और इस वीडियों हम आप से बात करने वाले हैं इलेक्टरिशियन के सिलेबस के बारे में जिलनों अब आपने इलेक्टरिशियन को सिलक्किया तो वो लो इस वीडियो को देखे और मैं आपको बता हूँ इलेक्टरिशियन के बारे में एक चील आज जोगे एक्चली यह मेरा सबस्वेडिश्ट है क्योंकि आयम इलेक्टरिकल इंजीनियर और यहां पर मेरा अब अचली यह बिल्कुल नॉर्मल सीची यह अफिसमें आपको ज्यादा कुछ नहीं पढ़ना बस आईटी आगा जो से लेवर से इलेक्रिशिटी का यह एलेक्रिशियन का वो सिर्फ पसिप सोलर शिक्स्टीन टॉपिक ही आपको पढ़ना है और यही 16 टॉपिक में से यह बात कि जो लोगों ने यानिके क्वालिफिकेशन मार्क जो भी क्वालिफाइंग मार्क है डिल्विक तरफ दिया गया जैसे कि जन्रल का 30 नंबर से और ओबीशी का सारे 22 नंबर स्टी का उनीश नंबर इस नंबर को पार किये वो लो तो बिल्कुल तयारी सुरू कर ही इसका जो एक्जाम होगे मुझे लगता है यह 15 जन्वारी से स्टार्ट और यह संभावित है क्योंगे ग्रूप डी का इंचारो जन्वारी को 14 दिसंबग खतम लिए उसका आर्प एक्जाम होगी एक महीन चले उसका रोगी से एलपी सीबीटी सेगन के जो की जन्वारी में इस ट्रक्टेड है तो जल्दी जल्दी इसकी त्यारी कर लिए सिबी फॉर्स्ट और शीबीटी फंसका हो गया सिबीटी सेंद का पाट ए और बूर्स नीजिलों का इलेक्ट्रीशियन है वो लोग इस वीडियो देखे इसमें के बताते हैं तो देखे सबसे पहले तो इसमे कե अबनाग परना इटी एकलंफने के जालतार यह तो इसका स्रक्ष्ठ बाड़े में वह कौन सा इस्ट्रूमेट यूजे ऐसका बिलकुल मेन और इलेक्टरोन प्रोटोन सब्सक्राइब में होता है इसके एंपियर के वारे में पढ़ना और रेजिस्टेंस के बारें पढ़ना यानि ओम के बारें पढ़ना है वो सब चीज़ बिल्कुल नॉम्मल सी चीज़ में आएगी वैसे मैं सब का पार्टिकुलर जब मैं क्लाज नौत उसका फूल डिटेल्स में बताँगा फिला इस वीडियों आपको पताइए सिर्फ टॉपिक का नाम वो सब चाँज करते इनवेटर को में उसके रूप में तो क्या रूप में तो उसका क्या कौन से शींडिक वारें यूज होता है और सब चीज़े वह सब घर से लेगर के तक में उसका फिर नमबर फोर्टना मेंगनेट एंड इलेक्ट्रो मैंगनेट और प्यक्तृ मैंगनेट नही तो हम लोग इतने भी मूवें चीजें जो भी यूज कर रहे हैं हम लोग इलेक्टिकी के रूप में वह सब बिल्कुल गुज़से ना यह सी रोख फ्रीज नहीं सेलिंग फैन होता नहीं मोटर होता नहीं जनेरेटर होता तो इसमें मेंगनेट सब्सक्राइब अबढ़ने का ऐसे बाद होता है उसे प्राइब के बारे प्रॉर्ड मेर्स इस्टम अद्शन की सब्सक्राइब करते हैं यह जब हम जब इलेक्ट्रिशिटी का अविस्कार के द्वारा था तो उसे में DC रेंट ही था DC current था और AC Current का उतना वेलों ने था DC Current का ही transmission and distribution किया था जिसमें के वालव एलवा एडिशन इसका सबसे में आदमी थे और उसका फिर बाद में जो आये थे वे घ्यानिक जिसका नाम था टेसला जिसका नाम था टेसला तो उनके बीच काफी जदा तेसला ने ये कई का अशूटाइब प्रशन है और इन्हों क earn करेंट का लिए तुसरी को बताएं सियजय सोफ की अल्टडिनीै एक त्रतरहिए करेंट मेज़ अश्य लीक्रिकल इंस्ट्रेंस इंट्रुमानल मेर्ड इंस्ठुमेट्र ये हुअ इंच्रुमेंट हम लोग यूज करने से कि एमेटर वोल्ट मीटर एनरजी मीटर ओम मीटर यह सब जीजे तो इसके अपर ना इसमें उसका पर ना पो चनल जाल्ट चेसला पता यह सब्सक्तुर्ब नाइन पर्ण प ли रुफियो wants to लाइटिंग के बारे में इस वी इस वीड़ो को लैक किजिये और हैं सब्सक्राइब कि और यहां पर पिखिए आपको जो भी टपिक मफो लई है यहाँ यहीं सब टॉपिक आपको पढ़ना है और बस ज्यादा कुछ नहीं आपको पढ़ना है तो आप एलक्री यादि आप एल्पी आप टेक्निशन का एक्जाम आप बिल्कुल अच्छी तरह से क्रेक्ट कर सकते हैं और इसमें बिल्कुल फूल 110 पर संट गायर्टी देता ह है और सिर्फ जादा कुछ ने पढ़ना है इसको एक लाइन का पड़िवासा पढ़ना है बस नाम में सब कुछ छुपा हो जैसे की इंडक्शन मोटा इंडक्शन का मतलब क्या होता है ट्रांस्फॉर्मर ट्रांस्फॉर्मर का मतलब बस मिनिंग के अंदर में उसका पूरा- प्रांस्फ यह जैनि सिवीटी सेकेंड का अभी से कॉंपेटिशन को चींग में आप चाहें तो ऑनलन कोर्स कीजिए या फिर और को डायक्ट आकर के हमारे कोचिंग में मुझसे बिल्कुल डायक्ट पढ़िए मेरे होस्ता में रही है तो अब देखिए कि आपको सिवीटी करेंद में जो है जिन्हों ने इल्क्रिकियम स्लग किया के लिए वीडियो था तो ओलोका यह सोलो टॉपिक क्या स्काइब समय साइंस और तो पर होगा और उस पीडिए फोरकोड वाले बिल्कुल भी नहीं जन्पियंग उसको तो और उसका प्रणा अपको अन फैसा ओंडर उसका पर घ्रक्राइब परणने जो कि के साइगा पंदर कोशन और वे साइंस एंड इंजिनेरी साइगा आपको तीस कोशन रिजनिंग से तीस कोशन मेच से पतीस कोशन और तो यह राप फुल और जिननों ने किसी और ट्रेड को गें आप सलेट किये तो वह सब का वे आपको वीडियो कोचिंग ने और ज्यादा कुछ प्रॉल्म होगा नहीं तो आपको इसका आपको ऑनलान कोर्स का टोल फिए 4000 रुपे जिसमें आपको 2000 रुपे लगता है वीडियो कोचिंग का पीडियाफ नोट्स के और बुक का तो आप लेते हैं 2000 रुपे का नोट्स तो आपके घर तक पहुंचेगा ग्रुप आएगा उस ग्रुप में आपको वीडियो का लिंक और पीडियाफ नोट्स मिल जागा आप दोनों लेते हैं साथ में तो आपके लिए बहुत ही अच्छी बात होगी क्योंगे हार्ड कॉपी में आप घर पे उसको तयारी किजेगा प्रैक्टिस किजेगा और यहा तो आप डाउनलोड भी कर सकते हैं या फिर आप मुआने वेबसाइट से खाहिदना चाहते हैं तो मेरा वेबसाइट है विद्याकुल.com तो आप वहां से भी सारा कोर्स खाहिद सकते हैं और इसे बिल्कुल डैक्ली मुझ से खाहिदने के लिए आपको बस 2000 रुपे का वह पूरा इंजिनियरिंग पर अधाइद होगा और यदि आपको पास बिल्कुल अच्छा सचा बिल्कुल अच्छी तरस कॉंसेट नहीं निकाल पाएं क्योंकि एस्टों के सग्या काफी ज़्यादा है बहुत ही ज़्यादा है और लापो एस्टों के बीच में से आपको सब्सक्राइब करें तो इसी क्लास में वह साथ दिन का होता है तो बस आपको यह वीडियो पसंद आदे फिली वीडियो को लाइक कीजिए और जली लिए कमेंट कर देजिए अपना की आपका आपने कौंसा सेकेंड पेपर में आपका कौंसा सब्जेक्ट है तो वह लोग ज लोग को Demo Class के अलावा जो मेंट लिंक होता है उसमें मिलेगा सबसें इंपोक्शान है सभी टापिक का क्लेक्सिं प्लस में उस टॉपिक मैं से में सब जगहां पर तो यानिक टॉपी का तीन एपीशोड मिलेगा एप फिडिये होगा जो कि सभी लोगों को मिलेगा यूटुप पर आजाएगा नमबर स्केंड जो टॉपी को वह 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 होगा इंपोर्टेंट क्वेश्चन फर्म दिस टॉपी और नमबर त्री जो वह प्रक्तिस और नमबर फोर यह आपको एड कर देंगे जो कि बाद में आएगा जो कि आएगा एंसी क्यू टैप पर प्रोश्चन फेबर जो कि अपको हम टेस्ट ले लेंगे यानि आपको हम पढाएंगे भी हम इंपोर्टेंट को सब्सक्राइगे बाताएंगे बैक का को आपके हाथ में होगी क्योंकि हम आपको इस तरह से त्यारी करवाएं कि जब मेरी उमर्थी मेरी उमर्थी सारे 18 साल तो हम आरार भी मुझवफप पुशे एलपी पास कर लिये थे गोड़्या चौदा में तो और फिलाल हम पोचिंग बनाते आप लोग को तो इससे हम आजा क्लास स्टार्ट हो चुका है आप जल्ड़ जल्ड़ी इसको पर मेंट कीजिए और पार मेंटिक बाद आप वीडियो कोचिंग मिले सकते हैं नोट्स भी ले सकते हैं ज़िए को एक साथ नहीं है तो आप 2000 पे का पहले बीडियो को चलिजिए फिर बाद में 2000 पे का नोट्स का त्यारी आप बार लगे पेपर सेकंड को आप अच्छी तर्थ ध्यान में रखिए क्योंकि यहां पर आपको कैटावरी का फाइदा बिल्कुल भी नहीं मिलेगा और कम सेंगम 35% नमबर आपको लाना ही है और टॉपर में आपको आना है तो बिल्कुल टॉप से टॉप यहां पर तो आप नहीं बन पाईए लोको पालेटी अफ़ी टेग्निशन इसलिए सेगेंड सबसे इंपोर्टन सब्जेक्टर है और इसको आप अच्छी तर्ष तयारी करें दिए सीवीटी फर्स की तरह इसको बिल्कुल ही मत समझेगा थैंक्यू सो मच इस वीडियो को द क्योंड़ है और इसको आप प्यारी का Mantra रानी के मत समसे मत दल्संट। झाल झाल